एक बार फिर मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Bihar education hub पे। देखिए, हम लोग आज जो है ग्यारहवीं क्लास का राजनीतिक विज्ञान पढ़ रहे हैं और राजनीतिक विज्ञान बहुत ही ज़रूरी है ग्यारहवीं क्लास का, क्योंकि बिहार बोर्ड क्या करती है, फाइनल एग्जाम जिस समय होती है तो उस समय इस चैप्टर में इस बुक का जो है कुछ ना कुछ उसमें डाल देते हैं। लगभग फिफ्टी परसेंट जो है आपका क्वेश्चन रहता है, जिससे स्टूडेंट क्या होता है कि जो ट्वेल्थ के पढ़े हुए रहते हैं और उन्हें लगता है कि ये सिलेबस से बाहर है। एक्चुअली सिलेबस से बाहर नहीं होती है, वो होती है हमारा ये एलेवेंथ क्लास के कुछ ऐसे भी चैप्टर हैं जिससे कि वो क्या करते हैं, प्रश्न पूछते हैं। तो हम लोग जो, मैं जो खास करके लाया हूँ आप लोगों के पास एकदम एक कंप्लीट सेट की तैयारी करवा रहा हूँ, जिसमें एलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों भी समाहित रहेंगे। इसलिए आप जो है इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखें। और मैं कहना चाहूँगा जो इस चैनल पे न्यू हैं वो जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन को दबाएं और उसी के बगल में एक बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हमारा टॉपिक है संविधान के स्रोत। पहला चैप्टर का नाम नाम था संविधान निर्माण, उसी के अंतर्गत हम लोग पढ़ रहे हैं संविधान के स्रोत। तो संविधान के स्रोत में बताया गया है कि ब्रिटिश के ब्रिटिश संसद द्वारा निर्मित अधिनियम, ये देखिए हमारा पहला स्रोत है। तो स्रोत के पहले हम लोग ये थोड़ा सा प्रयास करते हैं जानने का कि हमारा संविधान जो कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने क्या किया था, अंगीकार किया और किया और 26 जनवरी 1950 को उसको क्या कर दिया था, लागू कर दिया था। अब लागू करने के बाद कहता है कि कुछ ऐसे चीज़ों को उन्होंने लागू किया था जिससे हम लोगों की किस लागू करने के प्रसाद जो है कुछ देन था, निश्चित कुछ स्रोत था, उसी स्रोत के माध्यम से इन्होंने क्या किया था, आ, स्रोतों को लाया गया था। कि देखिए स्रोत होना बहुत जरूरी है। ये स्रोत कहाँ कहाँ से आता है उसको हम लोग बारी बारी से देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले कहता है ब्रिटिश संसद द्वारा निर्मित अधिनियम। चूंकि हम लोग जानते हैं कि भारत में जो है क्या ब्रिटिशों का दबदबा रहा है, वही उसी के हम लोग गुलाम थे, उन्हीं के द्वारा नियमों कानूनों के तहत हम लोग चलते थे। कहता है कि उन्होंने जब वे ब्रिटिश सरकार यहाँ पे आई तो स्टार्टिंग में व्यापार कर रही थी और व्यापार करने के बाद जो है धीरे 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 अपना साम्राज्य स्थापित करने लगा और विस्तार, काफ़ी विस्तार कर लिया तो उन्होंने। लेकिन आने के दरमियान उन्होंने क्या किया था कि कुछ ऐसे भी नियम लेके चले थे जो कि अब वो नियम के तहत यहाँ के लोगों को कानून के द्वारा जो है क्या सब पे अधिकार जमाना स्टार्ट किया। तो कहता है कि उन्होंने उन्नीस सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के भारत सरकार अधिनियम तक बहुत सारे कानून लाए जो कि हमारे जो भारतीय लोग थे उन पे थोपा गया था। तो देखते हैं बारी बारी से क्या होता है। 1919 में एक द्विसदनात्मक संसद स्थापित किया था जो स्वतंत्रता के आगमन तक चला था। तो अब देखिए 1919 में जो ये द्विसदनात्मक संसद स्थापित किया था, ये उन्होंने इसलिए क्या किया था, किया था ताकि क्या हो सके, यहाँ के लोगों पे अपना अधिकार जो है कानून के माध्यम से चला सके। तो कहता है इसमें राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा जो कि ऊपरी और निचली सदन थे, जिनके अनु, अनुसार ही हमारी अभी भी सरकारें क्या कर रही है, काम कर रही है। यानी कि उसी समय का जो जिस समय ब्रिटिश सरकार यहाँ पे काम करती थी उचली और निचली सदन के रूप में, और वर्तमान भी हम लोग देखते हैं कि सदन इसी प्रकार से काम कर रही है। और यहाँ पे देश में जो है संघीय व्यवस्था को अपनाया गया था, तो इसी के कारण अपनाया गया था। इसके बाद कहता है 1935 में भी एक महत्वपूर्ण जो है कानून लाया गया था, जिसमें से कानून के तहत प्रांतीय स्वायत्तता में बदल गया, बदल दिया गया था। यानी कि यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि इस एक्ट के माध्यम से जो है कि प्रांतीय जो सरकार होती थी उसको काफ़ी अधिकार प्राप्त हुआ था। यानी कि देखिए हम लोग कह सकते हैं कि ये विस्तृत रूप से 1919 और 1935 का जो एक्ट था वो काफ़ी महत्वपूर्ण एक्ट था, जो क्या अभी भी हम लोग क्या करते हैं उसमें लागू किया हुआ है और उसी के अनुसार से काम भी कर रही है। तो इस एक्ट में एक और बात स्थापित की गई थी कि जिसमें 1950 में राष्ट्रपति के आदेश के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय बना दिया गया था। अब देखिए इसमें एक सर्वोच्च न्यायालय का भी स्थापना किया गया था और 1950 में ये स्थापित किया गया था, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय का होना बहुत जरूरी होता है। अगर हम लोग को किसी भी प्रकार के न्यायालय की जरूरत पड़ती है तो हम लोग क्या करते हैं, निचली स्तर से लेके ऊपरी ऊपरी स्तर तक को जाते हैं। तो ऊपरी स्तर में न्यायालय की व्यवस्था में सर्वोच्च न्यायालय जो है सर्वोच्च माना गया है। तो ये हमारा था पहला, जो कि क्या था, एक संविधान के स्रोत थे, इन्हीं के माध्यम से अभी भी सुचारू रूप से हमारा संविधान कार्य करती है। अब देखिए, अब मैं कुछ ऐसी बातें भी है जो कि विदेशी संविधान से ली गई है, क्योंकि हमारा जो देश था इनका कहना था, खास करके जो बड़े-बड़े विद्वान लोग यहाँ पे आए हुए थे, इनका कहना था कि हम लोगों को क्या करनी चाहिए, खास करके जहाँ पे देखिए भारतीय लोगों का एक गुण है, चाहे वो बड़े हों छोटे हो, कि जहाँ से उसको जो गुण मिलता है उस गुण को उनका कहना है कि उसको ग्रहण कर लेना चाहिए, ताकि उससे क्या होगा, अपने आप को विकास मिलता है, मतलब अपने आप में विकास होता है। इसलिए गुणों को आपको गुण जहाँ से भी मिल रहा हो, चाहे वो छोटे छोटे हो बड़े हो या फिर किसी देश से मिल रहे हो, किसी भी लोग से मिल रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, उस गुण को ग्रहण कर लेना चाहिए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ के जो संवैधानिक लोग थे, जो संविधान का निर्माण कर रहे थे भारत में, इन लोगों ने क्या किया, इन्हीं को अनुकूल यानी कि परिस्थिति के अनुकूल उसको जो ठीक समझा उन्होंने उसको इसमें ग्रहण किया था। जैसे इन्होंने सबसे पहले ब्रिटिश संसदीय प्रणाली को अपनाया, इसलिए कार्यपालिका को व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी बनाया गया। तो देखिए सबसे पहले ये ब्रिटिश भारत में जो है संसदीय प्रणाली अपनाई गई है वो ब्रिटेन की है। तो ये क्वेश्चन आता है कभी-कभी कि संसदीय प्रणाली कहाँ का अपनाया गया है, तो हम लोग लिख सकते हैं ब्रिटेन के। उसके बाद अमेरिका से भी कुछ बातें लिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट और न्यायिक न्यायिक समीक्षा की जो अपन व्यवस्था अभी की गई है भारत में, तो ये अमेरिका से ली गई है। जैसे हम लोग को क्या होता है कि अगर हम लोग को अपने अगर हाई कोर्ट हो गया या फिर जिला जज के द्वारा हम लोगों को संतुष्टि नहीं होती है तो हम लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो ये व्यवस्था हमारे देश में अपनाई गई है कि हम लोग स्वतंत्र हैं ऊँचे वाले कोर्ट में जाने के लिए। इसके बाद संघीय शासन को अपनाया गया, तो ये संघीय शासन लिया गया कनाडा को। संघीय शासन किसे कहते हैं? जिसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर क्या करती है, शासन चल करने की काम करती है। तो देखिए ये कनाडा संघीय शासन को अपनाया गया था, किससे? कनाडा से लिया गया था। ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची का विचार लिया गया। देखिए सूची जो है तीन प्रकार की होती है, उसमें से एक जो समवर्ती सूची है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। एक होती है राज्य सूची, एक होता है केंद्रीय सूची। देखिए इसमें से समवर्ती सूची मतलब दोनों मिला हुआ, ये समवर्ती सूची जो है ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। आयरलैंड के संविधान से राजनीतिक राजनीति के, अच्छा ये डबल लिखा गया है, राजनीति के निर्देशक सिद्धांत, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत होगा इसमें, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है लिखने में। तो आयरलैंड के संविधान से हमको राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को लिया गया है। तो देखिए ये सब क्या होता है, क्या इसी ये सब एक स्रोत है, स्रोत है जो कि हमारा संविधान एक व्यापक रूप स्थान ग्रहण कर लिया था। अब देखिए संविधान सभा की चर्चाएँ की बात आ रही है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा संविधान सभा की चर्चाएँ। तो इस चर्चाएँ में जो है प्रारूप समिति बनाया गया था। जिस समय संविधान यहाँ पे बनाया जा रहा था, संविधान का निर्माण हुआ जा रहा था, बहुत सारे कमेटी की गठन हुई थी। हम लोगों ने पिछला क्लास में मैंने बताया था बहुत सारे कमेटियों के बारे में, उसमें से प्रारूप समिति जो महत्वपूर्ण थी, इसने क्या किया था, संविधान के अनुच्छेदों को लिखा, लेकिन उनके पा उन्हें पास करते समय सदन में काफी चर्चा हुई। ये देखिए ये अनुच्छेदों को लिख रहे थे, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इनके द्वारा जितने भी अनुच्छेद लिखे गए, देखिए क्या होता है कि बिना चर्चा का कोई भी कानून पास नहीं होता है। तो इस भारत में ये बहुत ही अच्छी मांग है कि इसमें क्या होती है, चर्चाएँ की जाती है। तो उच्च देखिए उदाहरण के रूप में मैं एक बता रहा हूँ आपको, के टी शाह और इसके कुछ सदस्य थे, इन्होंने कहा था कि भारत में जो है ना अमेरिकी अध्यक्ष प्रणाली को अपनाया जाए। अमेरिकी अध्यक्ष प्रणाली अपनाने पर इन्होंने जोर दिया था, लेकिन इसका विरोध किया। इसका विरोध किसने किया था? तो नेहरू और पटेल ने इसका विरोध किया और बोला कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, तो हम लोग ब्रिटिश संसदीय प्रणाली को अपनाएँगे। इस ब्रिटिश संसदीय प्रणाली को इसलिए अपनाएँगे क्योंकि हम लोग देखते हैं कि अब बहुत लंबे समय से ब्रिटेन के ही संसदीय प्रणाली को हम लोग देख सक रहे हैं, कई दशकों से इसके अनुभव भी किए हुए हैं। तो अनुभव जब कर रहे हैं इन चीज़ों को, तो हम लोग इसी को अपनाने का प्रयास करेंगे ताकि हम लोग इसको सही तरह से समझ सकें। तो सही तरह से जिस चीज़ को समझ सकते हैं कि उसी को अपनाया जाए, यही बेहतर होता है। इसलिए अमेरिकी अध्यक्ष प्रणाली को नहीं अपनाया गया। इसी प्रकार के बहुत सारे विवाद होती हैं, बहस होती है, चर्चाएँ होती है। जैसे एक एक चर्चा हुई थी और समाजवादी संघ को, तो ये भी मांग की गई थी, लेकिन सरदार पटेल और मुंशी जो थे उन्होंने क्या कहते हैं इसका विरोध किया था, जिसके कारण ये संभव नहीं था। यानी कि देखिए गंभीर चर्चाएँ होती है, बहस होती है, तब जाके किसी भी प्रकार के जो संविधान सभा में लागू की जाती है। अब देखिए नेक्स्ट है संसदीय कानून। समय समय पर हम लोग देखते हैं कि भारत में क्या होता है कि कानून बनती है और कानून बनने के साथ साथ अगर रिक्त स्थान की पूर्ति भी करती है। अगर मान के चलिए किसी भी अनुच्छेद में अधिनियम संविधान के अनुच्छेद की पूर्ति करते हैं तो हम लोग एक उदाहरण के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट के जजों को हटाया जाना है तो इसमें कहा गया है कि कुछ नियमों को जानना जरूरी है। इस नियम को जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको जांच पड़ताल करनी पड़ेगी, तब जाके उसको हटाया जा सकता है, नहीं तो नहीं। जैसे राष्ट्रपति को भी हटाने का है तो उसमें महाभियोग लगाया जाता है, सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उसको भी हटाया जाएगा तो उसमें भी महाभियोग का प्रयोग किया जाए। मतलब ये मीन्स कहने का मतलब है कि यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, महाभियोग के एक नियम के तहत उसको हटाया जाना, ऐसे नहीं कि हम लोग किसी को किसी तरह के हटा सकते हैं। तो नियम वो कैसा हो, संविधान में उल्लिखित हो, संविधान में लिखा गया हो तभी ये संभव है, नहीं तो नहीं है। नेक्स्ट है पॉइंट हमारा न्यायिक व्यवस्था। न्यायिक मतलब होता है न्याय से, न्याय मतलब किस कोई भी किसी भी प्रकार के विवाद हो रहा है, विवादग्रस्त है, तो उसका सही ढंग से निपटारा करना। तो यहाँ पे देखिए हमारे देश में लगभग तीन स्तर का है, जिस जो कि वो अस्पष्ट और विवादग्रस्त स्थितियों का क्या करती है, निवारण करती है। जैसे हाई कोर्ट हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया और एक संघीय न्यायालय। ये तीन प्रकार से क्या करती है, न्याय की व्यवस्था करती है और इसी प्रकार से काम करती है। अब देखिए न्याय की व्यवस्था में राष्ट्रपति की अगर भूमिका आती है तो राष्ट्रपति चाहता है, अगर वो चाह सकते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से क्या कर सकते हैं, परामर्श ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे ब्राह्मण लिखा गया है, ये ब्राह्मण गलत है, यहाँ पे परामर्श हो सकता है कि यहाँ पे राष्ट्रपति जो है किसी महत्वपूर्ण मामले पे सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकते हैं। और न्यायालय क्या करता है, समय समय पे कानूनों में संशोधित भी कर सकती है, उस पे समय समय पे विचार भी कर सकती है। देखिए एक उदाहरण के द्वारा मैं बता रहा हूँ, गौरख, ये डबल गौरख लिखा गया है, गोरखनाथ के उन्नीस सौ सड़सठ में देखिए न्यायालय ने कहा था कि संविधान में ऐसा कोई संशोधन नहीं हो सकता जो मौलिक अधिकारों में क्या हो, कटौती करे। देखिए मौलिक अधिकार मिला हुआ है जिसको मूल अधिकार के नाम से भी जाना जाता है। मौलिक अधिकार होता है जन्म से मिले मूल अधिकारों को मौलिक अधिकार कहा जाता है। तो मौलिक अधिकार में किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं होगा। नेक्स्ट आगे हम लोग मौलिक अधिकार के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, कितने प्रकार के होते हैं और क्या-क्या नहीं होता है। तो अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि मौलिक अधिकार में किसी भी प्रकार की कटौती के बारे में यहाँ पे मनाही किया गया है। इसी प्रकार से एक था केशव चंद्र भारती केस जो कि उन्नीस तिहत्तर में किया गया था। इसमें भी कहा गया था कि जो भी संविधान संशोधन हुआ है उसमें से जो बेसिक स्ट्रक्चर बेसिक स्ट्रक्चर में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होना चाहिए। तो ये भी क्या था, एक स्रोत था, इसी स्रोत के माध्यम से लिया गया है जो कि हमारा संविधान को लिखने में काफ़ी मदद मिली है और एक व्यापक स्तर ग्रहण किया है। अब आता है कार्यपालिका का आदेश। देखिए कार्यपालिका के आदेश के अनुसार ही हम लोग क्या करते हैं, सारा का सारा आदेश को मानना पड़ता है। तो देखिए समय समय पर राज्य के अध्यक्ष जो होते हैं या फिर मंत्रियों की ओर से जो आदेश होते हैं जिनका पालन जो है सबों को करना अनिवार्य होता है। यह आदेश और इनका जो आदेश होता है वो संविधान के अनुच्छेदों की परिपूर्ति भी करते हैं। मतलब संविधान के जो नियम होते हैं उन्हीं के तहत ये लोग कार्य करते हैं, इसलिए जो है सबों को मानना अनिवार्य माना गया है। तो देखिए इसमें से और भी होता है, जैसे कि राष्ट्रपति के कुछ आदेश आते हैं, प्रधानमंत्री के आदेश आते हैं, या फिर राज्यपाल के आदेश आते हैं, या फिर मुख्यमंत्री के आदेश आते हैं, या अन्य संवैधानिक अधिकारी जो होते हैं उनके ओर से जो आदेश आते हैं इस कोटि में रखा गया है और इनके आदेशों को हम लोग क्या करते हैं समय समय पर पूर्ति कर। अन्य संवैधानिक अधिकारों में हम लोग देखते हैं जैसे चुनाव आयोग के अधिकारी होते हैं तो उसको भी हम लोग को क्या करना पड़ता है, मानना पड़ता है। तो कार्यपालिका का आदेश भी जो है हम लोगों के लिए क्या होता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। अब देखिए इसमें से एक बार देखिए और एक चीज और बताना पड़ चाहता हूँ कार्यपालिका के आदेश में कि देखिए प्रधानमंत्री यदि लोकसभा में स्पष्ट बहुमत ना होता है तो राष्ट्रपति क्या करता है, उसमें समय एक समय दे देती है, निर्धारित कर देती है, जिसके भीतर कहता है कि सरकार को सदन का आपको विश्वास मत प्राप्त कर लेना चाहिए, तभी आप क्या कर, कर सकते हैं, सरकार का निर्माण कर सकते हैं, नहीं तो ये एक उसका आदेश होता है, राष्ट्रपति का आदेश होता है। और सरकार क्या करती है, कोशिश करते रहती है कि हम जो है एक विश्वास मत प्राप्त कर लेंगे और अपनी सरकार बनाएंगे। अगर इस स्थिति में बहुमत दल वाले नहीं कर पाते हैं तो उससे जो नीचे वाले होते हैं उसको कहा जाता है कि आप जो है कि सरकार बना सकते हैं, क्योंकि जो ज़्यादा सीट लाए थे वो इसमें असफल हो गए। तो ये आदेश आता है किसके तरफ से, राष्ट्रपति के तरफ से आता है। तो चलिए ये हम लोग आज देखिए संविधान के कुछ प्रमुख स्रोत के रूप में, जो कि हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट था।